नमस्कार मैं हूँ अमेद और दोस्तो आज हमारे पास अवेलेबल है Realme का लेटेस्ट लाँच Realme 12 Pro इंडिया में लाँच हो चुका है दोस्तो प्राइस स्टार्ट होता है टूर्ट रिपर लाइन से तो चलिए आज के इस वीडियो में दोस्तो आणबोक्सिंग तो करने ही वाले हैं इस देवाइस का देखेंगे क्या क्या फीचर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं कैसा यह एफोन क्या आपको यह एफोन परचेस करना चाहिए यह फिन नहीं लेकिन साथ ही दोस्तो यहाँ पर हम कंपैरिजन भी करने वाले हैं इसका रेडवी नोट 13 प्रो के साथ में क्योंकि इन दोनों ही फोन का प्राइजिंग लगबग सेम है तो हाँ यहाँ पर आपको यह जानने को मिलेगा कि आपको दोनों में से कौन से फोन की तरफ जाना चाहिए तो चलिए इसको और मैं रख रहा हूँ साइड में पहले स्टार्ट करते हैं एक वेक अन्बॉक्सिंग के साथ फिर हम जाएंगे कंपैरिजन की तरफ बॉक्स में दोस्तो सबसे पहले है यह एन्वलर्प और एन्वलर्प में दोस्तो एक ट्रांस्परेंट बैक कवर कुल दोकिमेंटेशन और एक सिसमेजेक्टर टूल और फिर है दोस्तो यह डिवाइस और यह भी हमारे पास अवालेबल है ब्लू कलर में फिलाल दोस्तो मैं इसको साइट में रख रहा हूँ देखते हैं बॉक्स में और क्या कंटेंट दिये गए हैं इसके बाद एक सूपर वुक चार्जर और यह आता है दोस्तो 67W के आटबोट एटिंग के साथ में और लास में USB A2 Type-C और अब दोस्तो यह डिवाईज डिजाइन दोस्तो बिल्कुल वैसा ही है जैसे के अपने Realme 12 Pro Plus में देखा था यहाँ पर भी आपको Rear Side Vigal Leather के साथ में देखने हो मिलने वाला है काफी Soft Touch है दोस्तो अच्छा फील आपको यहाँ पर देखने हो मिलेगा डिजाइन के बारे में हम अल्रेडी बात कर चुके है Realme 12 Pro Plus में तो हाँ दोस्तो फोन का डिजाइन अच्छा है वेट की बात कर रहे हैं तो आल्मोस 190 ग्राम के वेट के साथ में आपको यह देखने हो मिलेगा ठिकनेस आपको मिलता है 8.75 mm का तो चलिए दोस्तो अब मैं चलिए से सेट अप कर लिता हूँ इस देवाइस का और फिर बात करते हैं थोड़े सी और डेटेल में और हाँ हमें कंपरिसम भी करना है दोस्तो Redmi Note 13 Pro के साथ दोस्तो फोन कंप्रीट सेट अप हो गया है और हम आ गया है इसके होम स्क्रीन पे सबसे बहले आपको बदा दें यहां पर भी आपको मिलता है कर्व ओलिट पैनल जो कियाता है दोस्तो 6.67 चेस की स्क्रीन साइस के साथ में यहां पर 128 का स्क्रीन रिफरेशेट यूज किया गया है डिस्प्ले कॉलिट दोस्तो अच्छा है यहां हम अल्रीड टैस कर चुके है यहां वैसा ही डिस्प्ले कॉलिट अपको यहां पर देखने को मिल रहा है अगर मैं बात कर रहा हूँ स्क्रीन रिफरेशेट की तो जैसे कि मैंने आपका ओलिटी बता है यहां पर हमें 128 का स्क्रीन रिफरेशेट देखने हो मिलता है और यह काफ़े ज़्यादा स्मूध भी है अब अगर मैं बात कर रहा हूं दोस्तो इस phone की UI की तो यह phone काम कर रहा है Realme के latest Realme UI 5.0 version के साथ में जो की based है Android 14 पर और इस UI में दोस्तो एक अच्छी बात कि यहाँ पर जो pre-loaded applications आपको देखने हो मिलती हैं जो प्लोट पर देखने हो मिलती हैं लेकिन अगर आप चाहें Snapchat आप कोई नहीं चाहिए तो वो भी आप यहाँ से uninstall कर सकते हैं तो हाँ दोस्तो यहाँ पर में काफी improvement देखने को मिल रहा है और अब दोस्तो अगर में बात कर रहा हूं इस phone के camera की तो यहाँ पर दिया गया है 50 megapixel का primary sensor जहाँ पर Sony का IMX 882 sensor को यूज किया गया है यहाँ पर दोस्तो में telephoto lens भी देखने को मिल रहा है और यहाँ पर भी में oise का support देखने को मिल जाता है और साथ यहाँ पर 8 megapixel का attribute sensor भी दिया गया है front camera की बात कर रहा हैं दोस्तो तो यह आपको मिलता है 16 megapixel का इस phone के camera से दोस्तो हमने कुछ images को capture किया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी images दोस्तो impressive images हमें first impression में देखने को मिल रही है outdoor lighting condition में दोस्तो colors हमें अच्छी देखने को मिल रही है saturation भी बिल्कुल on point है और हाँ जो dynamic range है वो भी यह में बिल्कुल proper देखने को मिल रही है दोस्तो वीडियो की बात कर रहे हैं तो 4K record आप कर सकते हैं 30 और 60 fps दोनों के साथ में available है यह वीडियो आप देख सकते हैं 4K के साथ में record किया गया है 30 fps के साथ में तो यहाँ भी वीडियो कॉलिटी में कोई issues देखने को नहीं मिल रहे हैं इनफेक्ट यह भी काफी अच्छा था और अब बात किजाए दोस्तो इस phone के performance की तो यह phone में देखने को मिलता है दोस्तो snapdragon 6 and 1 चिपसेट के साथ में यह नया चिपसेट है दोस्तो और SM ने test किया है performance आपको इसका अच्छा देखने को मिलेगा लगबग 5 लाग से उपर की benchmark score देखने को मिल जाते हैं app opening speed अच्छी है in fact यहाँ पर में multitasking भी अच्छी देखने को मिल जाती है और यहाँ पर दोस्तो आपनी gaming को भी try किया S1 9 को try किया, BGMI को try किया और यहाँ पर performance मुझे अब तक तो अच्छा देखने को मिल रहा है बाकि long term इसको use करेंगे और फिर आपको review देंगे बाकि हाँ अभी first impression इस chipset के साथ में मेरा काफी अच्छा रहा है चलिए अब जो बाकि चीज़े रहे गई हैं दोस्तो इसको अब cover करेंगे Redmi Note 13 Pro के साथ में comparison करके जी हाँ, आज की इस वीडियो में दोस्तो इन दोनों ही phone का comparison भी करने वाले है क्योंकि इन दोनों ही phone की pricing में बहुत ज़़ड़ difference नहीं है और features में भी दोस्तो आप कह सकते हैं बहुत ज़़ड़ difference नहीं है तो चलिए आज आज आपको बताते हैं कि इन दोनों में से कौन से phone की तरफ आपको जाना चाहिए तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं comparison को इन दोनों ही phone की design के साथ में अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तो इन दोनों ही phone का rear panel और काफी बड़ा difference हमको देखने हो मिलता है दोस्तो इनके design में एक आप देख सकते हैं glossy back panel के साथ में आ रहा है जहाँ पर glass back दिया गया है Redmi Note 13 Pro में जबकि यहाँ पर Realme 12 Pro में आपको देखने हो मिलता है एक leather finish वाला feel दोस्तो और यहाँ पर मैंने आपको अल्रीड बताया काफी soft touch आपको मिलेगा काफी soft feel आपको देखने हो मिलेगा तो हाँ बहुत ही बड़ा difference है दोस्तो और यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कोई भी confusion वाली बात है जी हाँ थोड़ा सा modern design हमें Realme 12 Pro में देखने हो मिल रहा है और जो feel है दोस्तो जो premium feel हमें देखने हो मिलता है वो भी no doubt यहाँ पर Realme 12 Pro के साथ में हमें देखने हो मिलेगा हाला कि इन दोनों ही phones के दोस्तो dimensions में भी थोड़ा सा difference है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो thickness है वो आपको थोड़ी सी कम देखने हो मिलने वाली है Redmi Note 13 Pro में क्योंकि यह 8 mm की thickness के साथ में आता है जबकि यहाँ पर थोड़ा सा बारी आप कह सकते हैं या फिर थोड़ा सा bulky आप कह सकते हैं हाला कि weight में बहुत देखने हैं लेकिन thickness की वज़े से आपको थोड़ा सा bulky phone लगने वाला है Realme 12 Pro यहाँ पर में 8.75 mm का thickness देखने को मिलेगा तो हाँ दोस्तो हाँ में feel होता है कि यह थोड़ा सा bulky है इसके comparison में अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तो front side की तो यहाँ पर दोनों ही phones में दोस्तो 6.67 inches का ही screen size गिया गया है और दोनों ही phones हमें 128 के screen refresh rate की साथ में देखने हो मिल रहे है दोनों ही phones में दोस्तो AMOLED panel है हाँ resolution में आपको थोड़ा से difference देखने हो मिलेगा Full HD Plus के resolution के साथ में हमें Realme 12 Pro देखने हो मिलता है जबकि Redmi Note 13 Pro आता है दोस्तो 1.5 के resolution के साथ में यहाँ पर अगर मैं display quality की बात कर रहा हूँ तो खेर colors वागिरा में बहुत ज़्यादा difference नहीं है दोस्तो यह आप यहाँ पर देख सकते है दोनों ही phones का display quality अच्छा लग रहा है यह काफी bright भी है हाला कि अगर मैं peak brightness की बात कर रहा हूँ तो वहाँ पर Redmi Note 13 Pro में दोस्तो 1890 nits का peak brightness दिया गया है जो कि काफी ज़्यादा होता है जबकि Realme 12 Pro में यह almost 950 nits था हाला कि outdoor में मैंने इसको check किया दोस्तो मुझे SH कोई issues तो देखने को नहीं मिले है Realme 12 Pro में लेकिन हो सकता है कि direct sunlight में आपको Redmi Note 13 Pro better देखने हो मिले हाला कि display quality आप देख सकता है यह दोनों ही force का काफी अच्छा था लेकिन हाँ दोस्तो एक plus point जरूर जाएगा Realme 12 Pro में क्योंकि यहाँ पर curved display दिया गया है यह modern तो लगता ही है दोस्तो इंफेक्ट इससे viewing experience भी और अच्छा हो जाता है चलिए चलते हैं दोस्तो थोड़ सा और आगे बात करते हैं UI की तो यहाँ पे MIUI 14 के साथ में देखने हो मिलता है Redmi Note 13 Pro यह Android 13 पे है दोस्तो हाला कि इसमें HyperOS का upgrade आने वाला है जोकि Android 14 पे है लेकिन वो कब आएगा इसके बारे में पता नहीं है जबकि Realme 12 Pro दोस्तो अभी काम कर रहा है Android 14 पे जी हाँ यह आउटो बॉक्स ही में Realme UI 5.0 वर्टों के साथ में देखने को मिल रहा है चलिए अब चलते हैं दोस्तो कैमरा की दरफ तो दोनों ही फोस पे दोस्तो ट्रिपल लियर कैमरा सर्टप दिया गया है कैमरा कटाउट वैसे आप देख सकते हैं बिल्कुल डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा हाला कि कैमरा का स्पेस्ट फिशन पे बिल्कुल अलग है यहां पे हमें 200 Megapixel का primary sensor देखने को मिलता है दोस्तो Redmi Note 13 Pro में जबकि 50 Megapixel का primary sensor दिया गया है Realme 12 Pro में लेकिन यहां पे जो sensor यूज किया गया है यह है Sony AMX 882 इसके लब दोस्तों यहां पे हमें telephone lens भी देखने को मिल रहा है जबकि वो नहीं है Redmi Note 13 Pro में यहां पर हमें 8 Megapixel का ultra wide sensor दोनों ही फोस में देखने को मिलता है और हाँ OIS का support भी आपको दोस्तों दोनों ही फोस में देखने को मिलेगा front camera की बात कर रहे हैं तो दोनों ही फोस में यह 16 Megapixel है camera UI अब देख सकते हैं दोनों ही फोस का खेर इस पर जादा नहीं जाते हैं दोस्तों कोई भी changes हमको यहां पर देखने को नहीं मलते हैं लेकिन हाँ दोस्तों कुछ images हमने लिए हैं दोनों ही फोन के rear और front camera से outdoor lighting condition में indoor lighting condition में यह images आप देखिए और यहां पर दोस्तों मुझे देखने हूं बला जो outdoor images है यह definitely better हमें देखने मतली है realme 12 pro में यहां पर आप कुछ images देख भी सकते हैं dynamic range भी better है दोस्तों colors और detailing में भी अच्छे हैं लेकिन हाँ अगर मैं बात कर रहा हूं दोस्तों indoor lighting condition की कुछ images की तो वो आप देख सकते हैं realme 12 pro में वहां पर जो colors हैं वो बिल्कुल change हो जाते हैं बिल्कुल भी actual color नहीं आते हैं जबकि Redmi Note 13 Pro दोस्तों यहां पर काफी अच्छा काम कर रहा है और एक नहीं बलकि मैंने काफी सारी images को यहां पर check किया दोस्तों तो outdoor में दोस्तों definitely better है realme 12 pro लेकि indoor में मुझे लगता है कि थोड़ से इसको improve होना चाहिए वीडियो की बात कर रहे हैं दोस्तों तो दोनों ही phones में आप 4K record कर सकते हैं 30 और 60 एपिस दोनों available हैं यह वीडियो शूट हो रहा है दोस्तों 4K के साथ में 30 एपिस में यहां पर मैं काऊंगा कि दोनों ही phones लगबख सेम से मिले आना कि color सकते difference हमें देखने हो मिलेगा दोस्तों और वो brand to brand difference होता ही है यह हम पहले पी चेक कर चुके हैं पैसे quality में बहुत ज़रा difference नहीं है यह मैं आपको जरू काऊंगा तो कुछ ऐसा camera में देखने हो मिलता है दोस्तों इन दोनों ही phones का और अब finally बात करते हैं दोनों ही phones के performance की दोस्तों तो snapdragon 7S Gen 2 chipset की साथ में देखने हो मिलता है दोस्तो Redmi Note 13 Pro जबकि Realme 12 Pro में दिया गया है दोस्तो snapdragon 6 Gen 1 chipset अब दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूँ नंबर की तो obviously आपको लगेगा कि Redmi Note 13 Pro बेथर है लेकिन अगर मैं आपको specification दिखाऊं तो वहाँ पे बहुत ज़रा difference नहीं है दोस्तों in fact जो architecture है वो को सेम है लेकिन हाँ जो clock speed है वो आपको snapdragon 7 as Gen 2 में थोड़ी सी बैठर देखने को मिलती है snapdragon 6 Gen 1 chipset के comparison में और अगर मैं practically performance की बात कर रहा हूँ दोस्तों तो यहाँ पे हमने चेक किया बहुत ही minor से difference था हाना कि थोड़ा सा बैतर आप कह सकते हैं Redmi Note 13 Pro है लेकिन वहाँ पर बहुत ज़रा difference नहीं था in fact अगर मैं यहाँ पर batch mark score की बात भी कर रहा हूँ दोस्तों तो वो भी आप देख सकते हैं बहुत कम difference आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो हाँ दोस्तो performance में आपको बहुत ज़रा difference देखने को नहीं मिलेगा यह मैं आपको जरू काऊँगा चलिए अब चलते हैं दोस्तो थोड़ा सा और आगे बात करते हैं बैटरी की 5000 mAh का बैटरी हमें दिखने मिलता है दोस्तो Realme 12 Pro में 5100 mAh का बैटरी Redmi Note 13 Pro में दोनों ही फोस में 67 Watt का charging support दिया गया है इन दोनों ही फोस का battery drain test और charging test हम जल्दी करने वाले हैं तो उसके लिए आप channel पर बने रहा सकते हैं speakers की बात कर रहा है तो उस तो दोनों ही फोस में dualist 2 speakers दिखने हो बल रहा है sound quality दोनों ही फोस का काफी अच्छा था, loud था और quality में भी दोनों ही फोस almost same से थे security में दोस्तों दोनों ही फोस में in display fingerprint sensor आ रहा है performance अच्छा था यहाँ पर पहले Redmi Note series में दोस्तों in display fingerprint sensor नहीं आता था खैर Realme यह हमें काफी समय से दे रहा है तो अब यह Redmi पी भी आ चुका है तो कुल में लागा दोस्तों कुछ ऐसा comparison हमको देखने हो मिलता है दोनों ही फोस का दोनों ही फोस दोस्तों बहुत आप स्पास हैं और आपको शायद मुश्किल हो सकता है दोनों में से choose करना लेकिन हाँ कुछ चीजे मुझे अच्छे लेकने को मिली हैं दोस्तों Realme 12 Pro की जिसमें design आता है जिसमें display quality भी आता है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर हमें curve display देखने हो मल रहा है तो थोड़ा सा premium display भी हो जाता है modern भी है और हाँ viewing experience भी थोड़ा सा बैतर हो जाता है जैसे कि मैं आपको अल्रीड बताया हाला कि indoor pictures में यहाँ पर मुझे लगता है कि थोड़ा सा improvement की जरुवत है क्योंकि Realme 12 Pro Plus में ऐसा कुछ नहीं था वहाँ पर images हमें अच्छी देखने को मल रही थी बागी दोस्तों आप बतायेगा कि आपको दोनों में से कौन सा phone जादा पसंद आ रहा है आप हमें नीचे का message बता सकते हैं तो बस दोस्तों यही था आज कि इस वीडियो में मुझे पूरी उमीदे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक और शेकर नम मत बूलिएगा अगर आप चाहते हैं ऐसी और वीडियो देखने चल्को सब्सक्राइब जरुकर लीजेगा हम अब मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में तरफ तक आपके दिन चोब रहे हैं आज का वीडियो देखने की बहुत बहुत धन्यवाद